तो गाइस आज हम बात करेंगे the expendable 4 के बारे में, जो कि फाइनली थिएटर में रिलीज हो चुकी है, जिसे लेकर हर किसी को जानना है कि आखिर ये फिल्म है कैसी, क्योंकि इस साल जितनी भी एक्शन फिल्में आनी थी उन सभी का फैंस को बहुत इंतजार था, जिनमें से एक ये भी है। बाकी ये फोर्थ पार्ट है तो यानी इसके तीन पार्ट पहले बन चुके हैं, जिन्हें आपको देखना पड़ेगा कैरेक्टर्स को समझने के लिए। बाकी उसके अलावा तीनों ही पार्ट कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त हैं, तो आप उन्हें वैसे भी देख सकते हैं, पर उनकी नहीं। आज हम बात करेंगे फोर्थ पार्ट की, जिसकी सीधा बात कर लेते हैं पहले कहानी की। तो हम सभी के फेवरेट the expendable sign करते हैं नया मिशन, जो कि एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन को रोकना, जो कि बहुत जल्द डील करेंगे न्यूक्लियर की। तो अब उसे वो कैसे रोकते हैं, क्या कुछ होता है, वो जानने के लिए आपको देखना पड़ेगा इस पूरी की पूरी फिल्म को, जिसकी लेंथ लगभग डेढ़ घंटे से थोड़ी ज़्यादा थी, जिसे आपको देखना चाहिए यानी। अब सीधा उसी पर आते हैं, आई मीन रिव्यू पर, जिसकी कहानी की बात करूँ तो कहानी पुरानी है, प्रिडिक्टेबल है, और इस टाइप की कहानी की मैंने बिल्कुल भी उम्मीद नहीं की थी, क्योंकि मैंने इसका ट्रेलर नहीं देखा था, तो मेरे को उम्मीद थी कि ये पार्ट भी पिछले पार्ट्स की तरह अच्छा होगा, जिनमें से अगर मैं थर्ड पार्ट को छोड़ दूँ तो पिछले दोनों ही पार्ट्स बहुत ज़बरदस्त थे। हाँ जानता हूँ कहानी के नाम पर उनके पास भी कुछ खास नहीं था, पर फिर भी उन फिल्म को इतने अच्छे से तो बनाया गया था कि हम पूरे टाइम फिल्म को एंजॉय करते हैं और कहीं ना कहीं कनेक्ट फील भी करते हैं, क्योंकि वहाँ पे कैरेक्टर्स की प्रेजेंटेशन भी काफ़ी अच्छी थी। पर अगर मैं बात करूँ इस फिल्म की, तो इस फिल्म की कहानी बहुत ज़्यादा वीक है और हाँ बहुत ज़्यादा पुरानी, जिस पर आज के वक्त में फिल्म बनाना बहुत ही बड़ी बेवकूफ़ी है। वहीं अगर मैं बात करूँ कैरेक्टर्स को प्रेजेंट करने की, तो इस बार उस पर भी ज़्यादा मेहनत नहीं की गई, क्योंकि हर एक एक्टर पसंद आए आपको उनके कैरेक्टर में, ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं होगा। पर फिर भी अगर आपको कोई पसंद आएगा तो वो है मेगन फॉक्स और जेसन स्टेटम, जिन्हें इस बार कहीं ना कहीं सिल्वेस्टर स्टैलोन को हटाकर मेन कैरेक्टर बनाया गया है। या फिर ये भी कह सकते हैं कि इस बार मेन फोकस थे जेसन स्टेटम, जो कि हर बार की तरह अपनी सेम एक्टिंग देते हुए नजर आते हैं, या फिर उनका वो स्टाइल जो कि हर किसी को पसंद आता है और नो डाउट इस फिल्म में भी आएगा। वहीं जो अदर एक्टर्स हैं उनकी प्रेजेंस भी आपको थोड़ी बहुत इंजॉयबल लगेगी। बाकी इस फिल्म को जिस पर चलाने की कोशिश की गई है वो है फिल्म के एक्शन, जो कि नो डाउट अभी भी एक नंबर है, पर हाँ वीएफएक्स की कमी आपको अच्छे से देखने मिल जाएगी। बाकी फिल्म एवरेज है तो उस हिसाब से बीजीएम भी ठीक था, डायरेक्शन भी ठीक था और फिल्म की एडिटिंग भी। तो ओवरऑल मेरे नज़र में एक्सपेंडेबल 4 एक अबव एवरेज फिल्म है, जिसका आप वेट कर सकते हैं ओटीटी पर आने का, क्योंकि थिएटर में जाकर पैसा खर्च कर इस फिल्म को देखा जाए, मेरी नज़र में ये फिल्म उस लेवल की नहीं बनी। बाकी मर्जी आपकी, जिसे देखना नहीं देखना मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ, पर अगर पहले देख चुके तो मुझे कमेंट्स करके जरूर बताना कि आपको ये फिल्म कैसी लगी। बाकी जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।